हाय एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे thinking and contribution of colonialism यानी कि उपनिवेशवादियों के विचार और योगदान। यद्यपि शिक्षित भारतीयों ने हस्तलिखित महाकाव्यों, पुराणों और जीवन चरित्रों जैसे ग्रंथों के रूप में अपने पारंपरिक इतिहास को संजोए रखा, तथापि प्राचीन भारत के इतिहास में आधुनिक ढंग से अनुसंधान 18वीं सदी के उत्तरार्ध में आकर आरंभ होता है। ब्रिटेन वालों ने जब यहाँ शासन कायम किया, तब उन्हें औपनिवेशिक प्रशासन के हित में इसकी आवश्यकता प्रतीत हुई, क्योंकि उन्हें यहाँ पर शासन करना था और शासन करने के लिए यहाँ के कल्चर को, रूल एंड रेगुलेशन को समझना बड़ा ज़रूरी था। जब सतारह में बंगाल और बिहार ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन में आया, तब शासकों को हिंदुओं के उत्तराधिकार की न्याय व्यवस्था करने में कठिनाई का अनुभव हुआ। अतः सतारह में सबसे अधिक प्रमाणिक मानी जाने वाली मनुस्मृति का अंग्रेजी अनुवाद ए कोड ऑफ जेंटू लॉज के नाम से कराया गया। A code of Gentoo laws Manusmriti का एक अंग्रेजी अनुवाद है। मनुस्मृति हिंदू रिलीजन में एक कोड ऑफ कंडक्ट या रूल एंड रेगुलेशन के एक बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक मानी जाती है। आज भी लोग इसको फॉलो करते हैं। हिंदुओं के दीवानी न्याय कार्य में पंडित लोग और मुसलमानों के दीवानी न्याय कार्य में मौलवी लोग ब्रिटिश जजों के साथ लगा दिए गए। मौलवी लोग मुसलमानों के रीति रिवाजों और न्याय कार्य की के लिए हेल्प करते थे ब्रिटिश जजों की, और हिंदुओं के मामले में पंडित लोग हेल्प करते थे ब्रिटिश जजों की। प्राचीन कानूनों और रीति रिवाजों को समझने के लिए प्रयास आरंभ हुआ, जो व्यापक रूप से 18वीं सदी तक चलता रहा और इसी के परिणाम स्वरूप सतारह में कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल नामक शोध संस्था की स्थापना हुई। इसकी स्थापना ईस्ट इंडिया कंपनी के सर विलियम जोन्स नामक सिविल सर्वेंट ने की, जिन्होंने सतारह में अभिज्ञान शकुंतलम नामक नाटक का अंग्रेजी में अनुवाद किया। अभिज्ञान शकुंतलम एक संस्कृत नाटक है जिसको कालिदास ने लिखा था। हम अभिज्ञान शकुंतलम के बारे में डिटेल से बाद में पढ़ेंगे। फिलहाल आप यहाँ पर ये याद रखिए कि इसका अंग्रेजी में अनुवाद किसने करवाया था, सर विलियम जोन्स ने। जबकि हिंदुओं के परम प्रसिद्ध धार्मिक ग्रंथ भगवत गीता का अंग्रेजी अनुवाद सतारह में विल्किंस ने किया। आपको ये दो फैक्ट याद रखने हैं कि भगवत गीता का अनुवाद किसने किया और अभिज्ञान शकुंतलम का अनुवाद अंग्रेजी में किसने किया। 1804 में बंबई में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई और 1823 में लंदन में Asiatic Society of Great Britain की स्थापित स्थापना हुई। विलियम जोन्स ने यह प्रतिपादित किया कि मूलतः यूरोपीय भाषाएं संस्कृत और ईरानी भाषाओं से बहुत ही मिलती है। इस तथ्य की खोज ने जर्मनी, फ्रांस, रूस आदि यूरोपीय देशों में भारतीय विद्या के अध्ययन में गहरी रुचि जगाई। ये हम देख सकते हैं कि संस्कृत में बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनका प्रभाव दूसरी भाषाओं पर दिखता है। जैसे मदर शब्द है वो संस्कृत के माँ से काफ़ी मिलता जुलता है। ऐसा माना जाता है कि यहीं से उन शब्दों की उन शब्दों का ओरिजिन हुआ। मदर शब्द माँ से ही ओरिजिन माना जाता है और बहुत सारे ऐसे शब्द है जो संस्कृत का इफेक्ट दूसरी भाषाओं पर दिखाते हैं। 19वीं सदी के पूर्वार्ध में इंग्लैंड तथा कई अन्य यूरोपीय देशों में संस्कृत के आचार्य पद चेयर्स स्थापित किए गए ताकि वह संस्कृत को अच्छे से समझ सके और अगर वो संस्कृत को अच्छे से समझ पाए तो भारतीय कल्चर को भी समझ पाएंगे, जो कि उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण और ज़रूरी भी थी।